जैस अच्छी दालिया मैंने दो मेने पहले जो बीडी सिग्रेट का भी इन भाई सामने बोला था सत्संग सुना था निर्वा जी का टीबी बे और मैंने ऐसे मेचार किया था कि अपने को बीचलना है एमदावाद तो वो योग यही मेरे को मिल गया बहत अच्छी बात है और तमागु मेने तुछ सोला मार्च से छुटी विये मेरी बहत अच्छा है यह मेरे को चमतकार दिखा बहत अच्छा निरुमा का शिरुवाद मिल गया अमारा तु अन्वगोव है जितना आपका निशचे strong है डादाजी के अशिरवाद मिल गया का तुटी निशचे । दादाजी के अशिरवाद ता हंडेट परसंट शुट गयातें बहत प्रकार के दूशन शुट जातें पतनी के टेटे बहुत अच्छी बात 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 आशक्ति प्रश्र संहिं में उसमादान से उसका भी है? यह दिने अवितर आप अप्या है आप अप्यादा आप तेटे अहला है यह जदी नए बने छितने आशक्ती जादा होती है वह जगिए बोस्ते हाफ तो इसको शुदधात्मा एप फाइल एप जेखो और उसके जो कुछ भी ऑब्जेक्शन करें, कुछ भी गलती निकाले, तो उसको उस्टाइम पर थोड़ा संजाओ से निकाल करो और रात को बैठके संजाओ कि जिए क्या बात है छोटी बातों में मेरी क्या गलती है, जिए क्यों एक दुसरे को दुख देते हैं, आराम से प् बात के हैं कि जादा करें तो यहांके प्र आगर उसको एक बार संजाओ और प्रतिक्रण भीतर में चालो करो है यह चछूर। तो पहले वो याद ने देए अब वो क्या है विदी ग्याद विदी नेए अब ही समदलो पतनी के अंदर भी शुद्धात्मा देखो और समदलो आप थोड़ा लेट आए बाहर से तो चालो कर देगी बोलने का बस गाहबारी भूमते रहते तुमारी कुछ पड़ी ने हमारी क बाहर आप पर देखो और समालती ने अए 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 वे से कुछ बोल दिया तो आप सुधात्मा देखो और बोलनों के शुद्धात्मा गवान इंको शांति वे इसी कृपा करो यहाब इसा निकाल कर दो मुझे और क्या नाम है आपका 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 नाम क्या है गल्षयाम अए तो गण्षयाम को गण्षयाम यह फाईल इनको दूख ने हो यह से व्यावार करो इसे आप बीतर में गण्षयाम से बात करो और रात को बैठ के आज से सुरू करो रोज अधा गंटा रात को बैठो और बच्पन जब से शादी हुई तब से आज तक कितनी बार उसको और कुछ दूख दिया एक दूसरे के साथ कुछ उकी पुछ प्राकड़ के सπी परिस्थिति को यात करके माफि मांगे जाओ तो क्या है कि वो अपने हिसाफ से उनको भी छूटना है आपको भी छूटना है आपको भी छूटना है आपको शांती लगेगी उनको भी छांती लगेगी और हिसाफ जितना पूरा हो गया तो फिर आपके सा जगड़ा भी बंदो जाएगा प्रतिकमान करो जादा स्यादा स्य तो उसको थोड़ा प्रोटेक्शन देने का देखो मैं इधर शाथ में गया था हूपस अपस जाए मुझे कोई सन्या सोने का नहीं है तुमको समा रूंगा तो आपका यह लगए लाइव थाओ उसको तड़ा हम्मत दो कि मैं तुमारे साथ में हुँ और लास्तक आप में रहूगा आप क्या है कि बेदरकार हो गए उसको दूर दूर ध्यान करते हैं इसको इसको इंसीुरिटी जादा लगती है तापका ध्यान उसके ठफरती उसको प प्रेम से निकाल करना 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 निका करें, Hero.. However does Sat Karma, क्या कर्या कर्ना है, आपको ? नая मानने शेवर्द,, मॉसे म camping, स्थीक, सेवा परोपकार, Lord, अपकार तो करते रो, अमित के पास कराने का 51. कर्ताई भाव से कर्म बंधन ओता है कारिय कर्ने बंदन न बंधन मेंन होता है जना अमित के पास करा उना है, और आपको जानना है, जिए फिजो भी जाल, सेवा करो, पुरूपकार करो, जान करो... जना अमित के पास कराऊगे और हुवासो व्यवस्ति, साथिपिक, सचंटिप्पिक, सर्खम्छली उविड़न से हो यह है, जना अमित is one of the evidence.. तो यह जागरती में यह पांच आगया में एके जो भी व्यवार करोगे तो डेफिनिटली कर्म नहीं चार्ज बेंगे समझ में आया ना? और सतकर्मा आराम से जादा से जादा कर सकोगे निरने पमित करने गा प। इसको निरने कौन लेगा? अमित लेगा या या Haithतमाझंझगा तो इनेगा तो यह करने करन करने गा उट निराने तो आहिए लेगा उसको ग्यावस्तित की परेना должна आए इसके पीछ्छे संवंगी ब्यवास्तित का मिलता है कि Amit ने पुर्वा भाव में भावना की थी, मुझे मंदीर में दान देना है, सभी की सेवा करनी है, वो दान का जो बीज दाला था, वो आज बीज उगता है, और प्रेणा आपको होती है, कि नहीं में चलो सेवा करूँगा, हॉस्पिटल में एवरी बेर जाओंगा, सब को फुरुट देंगा, सब की सेवा करूँगा, तो यह पुरुवा कर्म का फॉल आया है, और वो व्यवस्थित की प्रेणा आपको अमित को मिलेगी, और बाहर के झालेंस भी मिलेगे, समझ में आयाना, तो उस टाहं पे यह डिस्चार्ज कर आज का, इस सेवा का भाव होता है, ओभी डिस्चार्ज है, तो उस को अजनता से मही अमित हू, मही नी किया मानती थे, उसस़े वज़से नंट्लाई थे 뉴스 करते थे का तो अब आपको जागरती मिल गई कि मैं शुधात्माउं अमिद करता एं और अमिद जो भी करेगाविशसीद कराता है तो फिर गए कर्मेद का ने हो और जीडिया का अब करुछी और अमिद का डिसचार्ज में तो है तो दिरे दिरे पूरा करना है प्रतिकमोंड से माफी मिलती है, तो भूल करने का लाइसंस भी मिल गया क्या? नहीं, जो भूल करता है, उसको प्रतपस्चाताप होता ही नहीं है, और जो आपनी भूल करता है, वो भूल एक दिन उसकी खतम हो जाएगी, उसकी गरेंटी दादा भगवान के तरफ से है, कोई आप दुनिया में जाके लेखो, कोई अपनी गल्ती के प्रता है, माफी मांगता है, किल्न है, ने खकीकत क्या है? आपनके गहूं के दाने, गहूं के दाने डालते हो, और बाजरा का दाना फल मिला यह, तो फल बीज दोनों अलग हो गए, क्रोथ का फल है, बस चाथ करते हैं कि मी भी जी किसी को दूख नहीं देना है, तो ये भीज आप नहें डालते हो, किसी को दुख नही देना है, और फल में पीज दूख देते हो, तो दोनों अलग नहीं हो इगा, तो यह करोद का फल, दस हिसाब 10 लेर होईगा, दसवार होईगा, क्योंकि कोई भी कर्म लेर नहीं होईगा, कोई भी दोष है, पचीस लेर ह एक तक झायब होईका दस जो हम रहे होगा एक्रोगी यह 12 जो होईस तंज हमें यह एक और पावर में हलेजसे toughest नहीं मिलता है यह सच्ग की गलती है कंवर इसके पुद की गलतीजिंगें से के भार बहुत पस्चाता होता है और पस्चयत आप से कोई भी प्रकार की गल्ती जल जाती है। समझ में आया ना? यही सचिदा यही सचिदा रमा कांत राथोर मन और आत्म में क्या भेद है? मन और आत्म में बहुत अंतर है मन जैसे फिलम रहती है ने और देखने ओधा में प्रख्शक रहते है? तो प्रख्शक और फिलम इख यह अड़त अग़ है? तो अग़ है ा ने कंधा मन अपना आत्म की जगव है और आत्म जाता की जगव है प्रकषण की जगव है यही से ज designed to one can see यह देखने की बस्तू है, दोनों, मन विनाशी है, आत्मा विनाशी है, अपनी दृष्टी, पहले क्या होता था मन में एकार हो जाते थे, खराब बिचारागे, मुझे बहुत खराब बिचाराते हैं, और आप तो जानने वाले हो, उसको देखना है, जानना है, तो आपको बंने वाले हो, तो मन एग्जोस्ते जाएगा, आपको दुख भी टचने होगा, समझ में आता है लाप, दीपीका, इंदूर, ओ बाव कर्म, द्रव्य कर्म और नो कर्म क्या है? नो कर्म नहीं है, नाइन नहीं है, अगर नो कर्म याने क्या है? यह तीन प्रकार के कर्म बोला जाता है, बाव कर्म याने? मैं दिपिका हूं, मैं कर्ती हूं, क्रोध होता है, मान अप्मान, लोग, कपट, मो, मम्ता, एहंकार, वो भाव है, भाव कर्मा, वहाँ से चार्ज होता था, जो कर्मा चार्ज होता है, उसको भाव कर्मा बोलते है, और चार्ज कैसे होता है, परमानु चार्ज हो जाते है, आत्मा शुद्ध प्रकास वरूप है, पर अज्यानता से परमानु च अर्म चास्मे ले जाइ, तो फिरा लेंसे से ऑफले की फर्फर्माय। पर ले। अजा समा अधे ली। और रुभया कर्म बोलाजा एकदाओ, ज्रेशन जाय जयाई, उन्णा उन्द लिए, फिरस्थ लेवारंध्या रेष्वारंध्या एक तो यह मौ कौन कराता है, मौनय कर मारता है. तो ऐसे कर्Shaure करम कराता है, तभी आकर्षन होता है, मौ हो जाता है. तो यह द्रवय कर्म लोला जाता है. और बाद में आप खरी दी करने निकल गये, पीसाय धे कर्चेस पर्चेस करते हो, तो देह क्रिया हो गई, मन की क्रिया हो गई, वानी की क्रिया हो गई, वर नो कर्म बोला जाते है, इस्चार्ज कर्म पर डिस्चार्ज आया कहां से द्रव्य कर्म में से, द्रव्य कर्म कहां से तब पिसली पचली लाइप में भाव किये थे, तो भाव कर्म चार्ज वा उसका फर्स्ट डिस्चार्ज द्रव्य कर्म रुप है और उसमें से धिरे धिरे कर्म फालते रहता है और नो कर्म बोला जाता है तो कल ग्यान जब आपने लिया तो यह तीनो कर्म से आपको मित्त किया यह भाव कर्म से द्रव्य कर्म से नो कर्म से म कोई अपमान करतो है तो उसको अनादे नाम कर्म बोला जाता है कोई मान रिस्पेक्ट से बुला और आईए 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 तो आदे नाम कर्म है को अपयास नाम कर्म कोई अपयास देता है कोई यस देता है तो सब कर्म का फल अभी भुगतना बाकी है, उसको संभाव से निकाल करेंगे, तो खतम होते जाएंगे, न्यानमार्ग में बुद्धी से पुर्षाद होता है क्या, यह कभी, कभी बुद्धी लबाडी करती है, तो बाइसाम बलते हैं, सिगरेट पीते हैं, तम्हा कुगाते क्या बुद्धी निकाल करो हाँ अगर, मुक्षका ध्याई की विरुद रहा है, तो फिर बुद्धी कभी टेक-ओव कर लेती है, तो अपने ये जागरती रखनी है, अपने पास दो एक प्रक्र्याह है ग्न प्रकाष औ दुसरी बुद्धी है, बुद्धी डिस्चार्ज क बढ़ने पर फल तो देगी ही देगी दूसरे के दोस्ट दिखाएंगे नहीं बताया किसी ने इंसल्ट कर दिया तो उद्धी कुद पड़ती है क्या मेरा इंसल्ट के मैं देख लूँंगा नहीं तो बुद्धी कुछ भी बताएगी उसके ओपर वश रखना यह जागरती से और ढुद्धाि मोग्ष के ध्डेए के अनुसार है या बीरूद है। तो भी चेक्रार्ण है। मोग्ष की लाइन ने जो मुद्धी बताएगी चलो सत्समे जानाएगी मजह आती है। तो गो एद बरो बरे। बद्धी की बताएगी। तो नहीं किया जाना गर में तो तीव आता ही है नहीं चलो उठो जाना इपड़ेगा तो आप उसके उपर वाज करके मोक्ष का जही के अनुसार चलाए तो बुद्धी तूट जाएगी तो बुद्धी कभी बगाड भी सकती है समझ में है ने बुद्धी नुकसान भी कर सकती है तो पुरुशार तो नहीं कराती है तो अगर डिश्ट करती है दखल करती है जैसाचिता है संध्या सुखला पुझ्यनृरमा ने बताया तहा इस जन्म की आयू पिष्ले आयुश कर्म से निरधारित होती है लेकिन यह roadmap कर् व्हाया बभाई है वेवल आपने पहले ज्यान निया था बाहता कि पत्राइब निया लेका निया जुछ यहार्कि बढ़ा है कि तब शुछ यहाद प्रफ़ करें छृड़ा दो डीठी करें जुछ सुछ दूनर कि रिख चाना करना करना लेख प्रफ़ रस बनूर्ण है आपने दिन में पांच आगें और बुल्चो कोई, किसी को दोसित देखा है, किसी को करता देखा है, किसी के प्रतिराग्जेश हुए, उसको डो डालना है, तो फिर आपकी जागरती बढ़ते जाएगी और निरुमा का टीवी में जो सत्संगा तो जेखो एखो तो तो जान बीच को प्रोटेक्शन के लिए पांच आगया है, यह सत्संग पानी चांट जैसा है, और चरण इधी खत जैसा है, तो यह तना थीन चीज़ समाल होगे, और प्रतिकमण कच्रे आज पास है ने दूसरा, आप कितना भी खातर डालो, पानी अच्छा डालो बीच बाज जान बीच, उसको खत डालेंगे, पानी डालेंगे, दूसरे अजु बाजु बाजु आले, खच्रे उग जाते हैं, तो उसको कात देना पड़ता है, तो प्रतिकमण से कच्रे साफ कर डालेंगे, समझ में आता है, अभी जो पिछले जन्म का आईश्य कर्म पे निर्गधार तो देश का करम के ताम आथो करमा चार्जोच चार्ज़ाटे निर्भरन, दर्शना वर्ण, मोह 네 लत अंत्रामर नमकर्म, वेद्नियय करम, अईुषकर्म, गत्रकर्मा, य EPA इस द्वेष परिणाम है, अथवा तो दूसरे को दूख हो जाता है, ऐसे परिणाम से अविष्ष कर्म कम होते है, और मोहनिय कर्म कम होता है, नानावरन कम होता है, दर्षनावरन कम होता है, अंतराय कम होता है, शाता वेदिया बढ़ती है, अशाता कम होती है, लोग पुझ् और आप्टे प्रम निंद्य हुष्रा भणता है अर अईविश कर्म कम होता है और अद्सक्रम आभिए ठोले है अब आपकर उठते हैं, बोलते हैं लिवख्राय लिखे कर्म पूराओगा यह साजज पूरे हम ऑपको चलने कर्म पूराह कर्म यह ज़ब खाते तो इस कर्म बांध थे है और कर्म पुरे होते होते हुआ फुछ नबी कर्म स्पुरे होईंगे अच्छ पुरे होटे है तो आपट पुरेए जाएगे अच्छा राफ नब पुरे ओड़ी कोई दुसरी को पुरुपी देना है तो ऱ Links दियो होगे ऐसे उसकांद रहें एसे उ इनलूप अईष्कर्म भी वान उब द पार्थ इसका एनगे अज्ञान्ता सब कर्म चार्ज हो जाथे थै अईष्कर्म, भी जयन विलाहे Сथा कस्यत अगाई नगया छाएगा देह उंखे मांयाजी, अथ मेशल ऐसे तक भडन अब हो जाएगा और बाद मेंश the जगत काल्यान काम बी करेंगे और बाद में सब कर्मा पूरे हंगे तो मोर्ष र semanas तो यही वावना करनी है कि अभी इस संसार के सभी व्यवार oke व्यक्तियों के साथ का व्यवार कि वेतले हो उसका फटे हाव सम्भाव द mismoकरया ठूटना हे तायारी कुरखे एता है भी जब ऑल्यो आपथ Alongगर करें फूटना है झाल वेत लैर्ट मेंं परेण प्लों क electrAd का रिष्हां का शंभाव निकाल करना है सारी जीवन में जितने भी राग, द्वेश, अभाव, तिरसकार किसी को दुख दिया गया था, एक एक दोष को चुन-चुन के साफ कर दिया उनोंने, एक एक व्यक्तियों के साथ काईसा, तो वो ही पुर्शार्त अपने को भी करना है, जो फ्री टाइम मिल गया, संडे के दि स्कूल में टीचर है, फ्रेंड्स है, बाद में कॉलेज में आ गये, बाद में शादी हो गई, एक एक परिस्तिती याद करके, जो जो गलतियां हो गई है, खुद की गलतियों के माफी मंगते जाओ, तो एक एक व्यक्तियों के साथ का इसाब पूरा हो जाएगा, आपको मु आवी देख शेत्र में शेमंदर स्वामी के पास और वहां से मोक्ष पुरा खोला नहीं है समझ में आपको? अभी शेख है अभी क्या प्रश्न पूछना है? कि युवा वर्क को आपका क्या संदेश है? आपके लिए और युवा वर्क के लिए? तर युवा वर्क के लिए हमारा तो इतना दो चीज़ में अनुफ़ किया वोई में बता सकता हूं जी मिल्कुब कि युवा वर्क के लिए ज्यान लिया दादा बगवान के पास 17 साल की उम्रह में और बाद में हमारी दृष्टी निर्मल हो गई तो दृष्टी दोस्त मेरे देरे स्टॉप होने लगे क्योंकि युवा अवस्था में विकारी दृष्टी बहुत बढ़ जाती है और दुसरे पैसे का भी थनकनाथ होता है चलो मैं खुब कमाऊगा मजा करूंगा तो यह नॉर्मालेटी उसकी तूट जाती है क्यों शादी करूंगा टो मगर एलस यह सादी करूंगे अगर सादी के बढ़े जो द्रस्टी बिकाड़ देते हैं विचार बिकार और TV Adaptation में टेप्टैंगे बितकर और सारा दिन भीमें विचय गश्धफे कर में कॉलेज में वही दंदा लगा देते हैं सब लोग और नॉर्मालिटी नहीं रहती है एक आप जीवन का कुछ जब पढ़ाई का ताम अची तरह पढ़ो और जब शादी की उम्र है तो उस तेम जो माबाप बताएं और तोड़ा पैचान करके जीरे जीरे परिशाई करके शादी करो उसमें भी हर्कत नहीं हर्कत नहीं हो जाती है तो हस्बंड वाइफ वहीं सरकल के बार दरष्टी नहीं बिगड़नी चाहिए अभी जब तक सादी नहीं हुई यह हो गई फिर दरष्टी तो बिगड़ती रहती है मनुष्यकि ज़कि मोधधष्टी है ने इस मोहनिय कर्म मोधधष्टी कराता है अज्यानता से तो कर्म चार्ज किया तो अब प अब पवित्र कैसे मिलेगा बाद में अपने तरफ से पहले प्यॉरीटी रखो लक्ष्मी की बीद प्यॉरीटी होनी चाहिए और विष्यविकार की बी प्यॉरीटी होनी चाहिए और यह चोटे एकी शब्द में समधना है तो मन वचन काया से किसी को दूख देके आप होगे इसा कभी नहीं सकता है नहीं अपनी बहन के ओपर को दुख दूख दूख दुख दूख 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 समझ में आता है ना? मुझे आप से एक बात कहनी है मेरे पापा ने बच्छपन से सिखाया था क्या? कि अधन गया बेटा तो कुछ नहीं किया है? धन हाँ वेल्थ इज गवन इन नथी इज गवन हेल्थ इज गवन इस संथिंग गवन बड़ केरेक्टर इज गवन, ओल्थ इज गवन मैं एक बात कहना चाहूंगा मैं बच्छपन से ना कोई नसा कर रहा हूं और यहां तक कहता चाहूंगा कि मैं किसी इस्तरी से भी बात नहीं करता हूं और मतलब कि करीब आग पुरी होल लाइफ में माना हूं इसका अर्थ क्या हुआ जो कि मैं कुछ काम ने करता ना मैं एक जिन पढ़ता हूं और वह इसी ची पसंद ने करता ना बोलता हूं इसका अर्थ यह है कि पुरुव कर्म क्या पहल है एक पास्ट लाइफ में विशे विकार का तो ज्यान के बादी गरंती कतम होती है अज्यानता में तो यही जीवन का दिय है चलो मजा करेंगे पांच इंद्रे की सुख मजा करेंगे तो पिछली लाइफ में एक बीज डाला है दरष्टी दोष किया था मगर कभी दोष को दोया नही था तो बीज डाला उसको विशे की गरंथी बोला जाता अपना जो मन है ने मन में गरंथी गरंथी है मान की गरंथी है मान की गरंथी है लोप की गरंथी है मोह की गरंथी है विशेविकार की गरंथी है खाने की गरंथी है लेके आया है तो गरंथी को गरंथी आने जब और भी बोले जाते हैं, गरंथी में से उगे कुछ नब कुछ, तो भीषय की गरंथी में से विशेवी कार के विछार सुरू होते हैं, उसकी जब उम्र होती है तब तो ये विचार सुरू हो गए, तो डर्ने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ उसके माफी मांग लो, सामने वाले शुधात्मा के पास के, है बीतर में बेट्थे हो शुधात्मा गवान, ये शरीर के प्रती महोदरष्टी से विकारिवाव हो गए, दिल से में पश्चाता अप लेता हूं, मुझे क्षमा करो, ऐसी गलती नहीं करने की शक्ति दे जो, मुझे निर्मल दृष्टी, निर भास लाक लेयर जए sneaking सही बात है उले हम नुद के शुध यह कुछ विस्य और मनुष्य में, तो येफो उसको बान येपo, जो कि शुधान यह ही पहरत में विस्य थार कुछ जाते है और इस को औऐ कर से खिस्ति को कॉस्याती हह कुछ +, और डूसरा यह है कि प्रुद, माय सारे ठीक, पिक्चरों, एक्ट्रेसों, इसी बाते करते रहते हैं सब लोग तो मोह में और बीज डाल देते हैं और दोने की बात कोई सिखाता ही नहीं है इसमें क्या गल्ती है और किसी ने बताया नहीं है दादाजी ने बहुत तीन जिज़ जरूर बताई है कि परस्त्री परपुरुष की लपड़े बाजी होगी तो मोह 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 कोई जिमेदारी दादा बोते हैं मैं नहीं लूँगा और दारू पिता होगा या नौनवेज खाता होगा तो फिर ये तीन गुने के बहुत जोखम बाला फल है ये नरगती तक पहुचा देगा उसको परस्त्री परपुरुष तो नरगती ही फल है आचार बिगड़ गया तो और विचार और द्रष्टी बिगड़ गड़ गय तो जानवर गती फल है ही है ये को अब ये आदमी में से जानवर जाने का रस्ता यहां के मनुष्य निकाल दिया है रिजर्वेशन कंफर्म करा लेते है उसको मालूम नहीं के द्रष्टी दोस में मज़ा आती है या उसका फल मुझे जानवर गती में जाके भुगतना पड़ेगा और ये कल्यूग में इतना विशा विशावगर दोस इतना बढ़ गया है दादाजी बताइ ते 85% पब्लिक दो पाव में से चार भामे चले जानी वाली है 85% बोलो हाँ जिसको वापस आना है सारी जिंगे के दोस्की माफी माफी मांगते रोह तो गैरेंटी से दोष्ट धोये जाएंगे, वापस मनुष्यपन दिखेगा, और उर्द्वगति मिलेगी उसको. एक ही उपा है प्रतिकमण, समझ में आता है, ये विश्य में जैसे बरस्टाचार किया है, ये लक्ष्मी में भी बरस्टाचार किया है, और ये दोनों बरस्टाचार उसको अद्वगति में लेके ही जाएगा, एक अल्यूक की आदमी को, बहुत बयंकर पाप है ये दोनों तो, समझ में आता है ना?